Hello and welcome to my channel. आज हम ये देख रहे हैं Gemini यानी मिथुन राशि के लिए दिसंबर 2022 में आप लोगों की लव लाइफ कैसे रहेगी, इसी को लेकर ये रीडिंग है। गर्ल्स बॉयज सभी के लिए रीडिंग होगी, जो सिंगल है, मैरिड कपल्स हैं या आप अगर किसी रिलेशनशिप में है तो आप सभी के लिए यहाँ रीडिंग और मैसेजेस होंगे। यहाँ मैं कार्ड शफल करूंगी, आप चाहें तो कार्ड की शफलिंग को अवॉइड भी कर सकते हैं और डायरेक्ट TIME STAMPS पे जाकर रीडिंग को देख सकते हैं। टैरो डेक के साथ स्टार्ट करते हैं आपके लिए Gemini. ये कार्ड्स आए हैं आपके लिए और काफ़ी कुछ मैसेजेस हैं। फर्स्ट टैरो डेक के साथ स्टार्ट करें आपके लिए रीडिंग, तो यहाँ से कार्ड आया है एस ऑफ कॉइन्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप में से काफ़ी लोग रिलेशनशिप में हैं टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन के साथ, यानी वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के आपके पार्टनर हैं और उनके साथ कुछ आपका मनमुटाव चल रहा है। कुछ लोगों का ब्रेकअप अभी चल रहा है और कुछ लोग अभी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो सकते हैं, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स में आया है। तो आपके बीच में रिश्ते ठीक नहीं चल रहे। शायद आप अर्थ साइन के साथ अगर रिलेशनशिप में है स्पेशली, तो आपके कुछ रिश्तों में अप डाउन्स आप देख रहे हैं, ऐसा लग रहा है Gemini. और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपको शायद क्लियरिटी नहीं है कि आगे इस रिश्ते का क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि आप कहीं ना कहीं रुक गए हैं अपने रिश्ते में, या ऐसा कुछ हुआ है कि आप ऑन ऑफ सिचुएशन में आ गए हैं और उनसे पूरी तरह से कनेक्ट नहीं हो पा रहे और ये सब चीज़ें आपके साथ हो रही है क्योंकि ये कार्ड रिवर्स में आया है। और अगर आप एक सिंगल पर्सन भी हैं तो शायद प्यार की शुरुआत चाहते हैं अपने जीवन में, पर कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बातें हो जाती है कि आपको लगता है कि सब कुछ वैसा नहीं हो पा रहा जैसा आप प्लान करते हैं, उससे कुछ और हो रहा है आपके साथ। ऐसा कुछ आप स्ट्रगल फेस कर रहे हैं अपनी लव लाइफ में। और यहाँ से जैसा कार्ड आया है the tower, तो डेफिनेटली कुछ कपल्स के बीच में अभी बहुत ज़बरदस्त फाइट हुई अगर हुई है रिसेंटली, आप अभी अभी ब्रेकअप से गुजरे हैं, सब कुछ आप लोगों के बीच में ऐसा हुआ है कि टावर मोमेंट एक आया था और इस वजह से आप लोगों के बीच में मनमुटाव जैसी स्थिति बनी और आपको लग रहा है कि शायद आप इस सिचुएशन को नहीं संभल पा रहे हैं, ऐसा कुछ हुआ है आप लोगों के बीच में। और इसी तरह की एनर्जीज यहाँ दिख रही है। और यहाँ से पर अगर आपके लिए देखें कार्ड, तो कार्ड आया है प्रिंसेस ऑफ वॉन्ड्स का। तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप में से कुछ लोग फायर साइन के साथ भी कनेक्शन में हैं, यानी एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं। कुछ लोगों के मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि के साथ आप कनेक्शन में हैं और जिनके साथ ऐसा कनेक्शन नहीं है अभी तक, तो उनके लिए इस मंथ में ये कनेक्शन बन सकता है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन जो है वो बहुत खूबसूरत, माइंडेड, इंटेलिजेंट और बहुत यंगर लुकिंग हो सकते हैं। इनसे आपकी फ्रेंडशिप हो सकती है और इनसे आपका एक कनेक्शन भी बन सकता है, लव प्रपोजल या मैरिज प्रपोजल इनकी तरफ से आ सकता है, स्पेशली फायर साइन की तरफ से। और ये बहुत सपोर्टिव होंगे आपके लिए। और अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा अपने पार्टनर से। हो सकता है अभी तक वो आपसे बात नहीं कर रहे, नो कॉन्टेक्ट में है, तो यहाँ वो सब चीज़ें आपके लिए ठीक हो सकती है। और कहीं ना कहीं उनको आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत पड़ेगी इस मंथ में। तो ऐसा वो फील करने वाले हैं कि आप उनका सपोर्ट सिस्टम है और आपके लिए लव एंड पैशन भी उनके अंदर होगा। काफ़ी फायर एनर्जी उनके अंदर रहेगी आपको लेकर। और इसी तरह की उनके अंदर कह सकते हैं आपको लेकर एक कह सकते हैं बहुत पैशनेट एनर्जी रहेगी, इसीलिए वो शायद आपसे कनेक्शन बनाए बिना नहीं रुक पाएंगे। ऐसा अगर कुछ गड़बड़ भी हुआ है आप लोगों के बीच में, कुछ गलत भी हुआ है, तो भी वो आपसे कनेक्ट होना चाहेंगे फिर से। ऐसी उनकी एनर्जीज इस मंथ में रहेगी, तो फिर से कनेक्शन आपका दोबारा उनसे बन सकता है। और नेक्स्ट कार्ड आया है स्ट्रेंथ का। तो यहाँ आप किसी लियो के साथ कनेक्शन में हैं शायद, और जो लोग कनेक्शन में नहीं है लियो के साथ, उनके लिए लियो का मैरिज प्रपोजल या लव प्रपोजल या एक फ्रेंडशिप आ सकती है। और ये बहुत हद तक आपको बहुत स्ट्रेंथफुल बनाएंगे। इनका साथ आपको बहुत हिम्मत देगा, साहस देगा, करेज देगा। और ये बहुत बोल्ड पर्सनालिटी की, बहुत ही खूबसूरत, डेलिकेट और बहुत रिस्पेक्टफुल होंगे और काफ़ी सक्सेसफुल और बहुत कह सकते हैं माइंडेड ये पर्सन होंगे। और इनकी बहुत समाज में बहुत मान प्रतिष्ठा होगी। इस तरह के पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं और इनके साथ जुड़ने से आप बहुत स्ट्रेंथफुल भी फील करेंगे। तो यूनिवर्स आपको ये एनर्जी सेंड कर रहे हैं, ये पर्सन आपके लिए आ रहे हैं जो आपको बहुत स्ट्रेंथफुल फील करवाएंगे, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और जो लोग किसी तरह से रिलेशनशिप में हैं तो उनके लिए भी ऐसा लग रहा है कि आपके लिए भी एक लियो जो है वो एज ए फ्रेंड भी आ सकते हैं जो आपका सपोर्ट सिस्टम बनेंगे इस मंथ में, ऐसा दिख रहा है। और यहाँ से कार्ड आया है, बहुत ही खूबसूरत कार्ड आया है the hierophant का। तो ये ट्रेडिशनल मैरिज कार्ड माना जाता है फ्रेंड्स। तो कुछ लोगों की मैरिज फिक्स होने के भी योग बन रहे हैं, आपकी शादी सगाई तय हो सकती है। और यहाँ हो सकता है आप अभी पीछे काफ़ी चीज़ें छोड़ कर आए हैं, आपकी लाइफ में बहुत ख़राब एक्सपीरियंस आपने देखे हैं, तो शायद आप अभी ट्रस्ट नहीं कर पा रहे यूनिवर्स को कि आपके लिए ये कैसे हो गया। तो थोड़ा सा आप कह सकते हैं ट्रस्ट करें डिवाइन टाइमिंग को, और आपके लिए जो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है उससे आप ज़रूर कंसीडर करें। और ये ट्रेडिशनल मैरिज आपके लिए कुछ लोगों के लिए तय होना लिखा हुआ है इस मंथ में, या आप ऐसे किसी पर्सन से मिल सकते हैं जिनसे आगे चल के आपकी शादी सगाई होगी, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और ये टीचर लेक्चरर हों, हीलर हों, या बहुत बड़े लेवल पर इस तरह के सक्सेसफुल पर्सन हो सकते हैं कि इनकी बातें काफ़ी लोग द्वारा मानी जाती है और सुनी जाती है और इनके काफ़ी फॉलोअर्स हो सकते हैं। इस तरह से आप इन्हें जान सकते हैं। और ये भी बहुत रिस्पेक्टफुल पर्सन होंगे, सोसाइटी में बहुत इनका नेम और फेम होगा। इस तरह के पर्सन आपसे जुड़ सकते हैं, इसके चांसेस हैं। और ये बहुत खूबसूरत डिसेंट पर्सन हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए टॉरस भी हो सकते हैं।
नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है सिक्स ऑफ कॉइन्स का। तो यहाँ से भी पेंटिकल्स एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है कॉइन्स। तो टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न आपके लिए स्ट्रांगली आ रहे हैं फ्रेंड्स, और साइन का कनेक्शन आपके लिए आ रहा है। और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है वो आपके साथ गिविंग और रिसीविंग काफ़ी रखेंगे। आप उनके लिए बहुत कुछ करने वाले हैं, बदले में वो भी आपके लिए करेंगे। और ये सिर्फ इमोशनल सपोर्ट नहीं होगा बल्कि पैसे से भी वो आपको सपोर्ट देंगे, यानी कैरियर में, वेल्थ में, अपने मनी मैटर्स में भी आपको काफ़ी हद तक इन्वॉल्व रखेंगे। तो वो अपनी अबंडेंस को आपसे शेयर करेंगे। और यहाँ ऐसा भी लग रहा है कि वो अपनी कम्युनिटी से आपको मिलवाए या किसी तरह से आपको अपनी कम्युनिटी से इंट्रोड्यूस करवाने जा सकते हैं। और और यहाँ उनका हेल्पिंग हैंड आपके साथ हमेशा रहेगा। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि इस मंथ में आप काफ़ी गिविंग रिसीविंग एक दूसरे के लिए रखेंगे। और ये अगर आप एक सिंगल पर्सन हैं तो आपके लिए ऐसे कोई पर्सन हो सकते हैं। तो गिविंग और रिसीविंग काफ़ी रहेगी इस मंथ में आपके लिए, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और नेक्स्ट कार्ड अगर हम देखें ऑरेकल डेक से, तो पॉवर्टी का कार्ड आया है। तो कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर शायद अभी काफ़ी स्ट्रगलिंग फेज में हैं, बहुत एम्प्लॉयमेंट और रोजगार से जुड़ी समस्याओं से ग्रस्त हैं और इसी वजह से शायद बहुत financial क्राइसिस देख रहे हैं, पैसे की काफ़ी समस्या है उन्हें। और शायद ये एक रीज़न है आप लोगों का कनेक्शन ना बन पाने का, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। पर यहाँ से कार्ड आया है हाउस का, तो कुछ लोगों के लिए डेफिनेटली आप घर बसाने वाले हैं। इतने स्ट्रगल्स हैं उनके कैरियर में, आपके साथ बहुत दिक्कतें हैं, पर फिर भी यहाँ ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों की शादी सगाई फिक्स हो सकती है और वहीं आप एक नया घर ले सकते हैं, बड़ा घर ले सकते हैं। आपकी financial कंडीशन बहुत सुधरेगी और आप अगर एक हाउस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाह रहे थे तो वो आप कर पाएंगे और बहुत ही खूबसूरत घर आपके लेने के युग बन रहे हैं इस मंथ में। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है चेंज का, तो आपकी सिचुएशंस में काफ़ी पॉजिटिव चेंज आएगा फ्रेंड्स, बहुत सकारात्मक बदलाव आएगा। और यहाँ आपके लिए कहीं शिफ्टिंग भी लिखी है इस मंथ में। हो सकता है आप कहीं कैरियर जॉब के लिए कहीं जाएं या स्टडीज़ के लिए भी जा सकते हैं। तो मूविंग भी आपके लिए लिखी हुई है और ये एक पॉजिटिव चेंज होगा आपके लिए, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। और यहाँ से नेक्स्ट कार्ड आया है चाइल्ड का, तो यहाँ ऐसा लग रहा है कि आप किसी मैरिड पर्सन के साथ रिलेशनशिप में हैं या आप मैरिड हो सकते हैं, आपके बच्चे हैं और आप इसी चीज़ को बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। बच्चों से रिलेटेड कोई मैटर ज़रूर है जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और आप सोच रहे हैं कि किस तरह से इस मैटर को सॉल्व किया जाए। तो कहीं ना कहीं लव लाइफ इफेक्टेड है बच्चों की वजह से, ऐसा भी यहाँ दिख रहा है। वहीं नेक्स्ट कार्ड आया है सडन वेल्थ का, तो आपके लिए अचानक से पैसा आ सकता है और कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि आपका एक कैरियर जॉब या जहाँ से आपने एक्सेप्ट भी नहीं किया हो वहाँ से भी पैसा मिल सकता है। इलेवन नंबर बता रहा है कि आप अपने ट्विन फ्लेम के बहुत नज़दीक हैं, तो नेचर साइंस को समझें ताकि आप उनसे कनेक्ट हो सकें। तो यहाँ इस मंथ में आपके लिए पैसा काफ़ी आता हुआ दिख रहा है फ्रेंड्स, ऐसा दिख रहा है। नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है मेच्योर मैन का। तो कुछ लोग ऐसे किसी पर्सन के साथ कनेक्शन में जा सकते हैं जो टीचर लेक्चरर हों और काफ़ी एजुकेटेड हो सकते हैं, हाईली एजुकेटेड हो सकते हैं, इनके पास बहुत प्रोफेशनल डिग्रियां हो सकती है और मेच्योर माइंडेड होंगे ये। एज इनका कुछ भी हो पर माइंड से ये बहुत मेच्योर हो सकते हैं। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि यहाँ मैप देख रहे हैं तो वर्ल्ड लेवल पे ये फेमस और सक्सेसफुल हो सकते हैं। वहीं ऐसा लग रहा है कि आप ऑलरेडी अगर इनके साथ कनेक्शन में हैं तो आपके पार्टनर बहुत मेच्योरिटी से इस बार बिहेव करेंगे। हो सकता है उन्होंने पहले ऐसा नहीं किया हो कि मेच्योरिटी रखी हो रिलेशनशिप में, पर इस मंथ में वो मेच्योरिटी से बिहेव करेंगे आपके साथ, एक समझदारी से वो इस रिश्ते को आगे बढ़ाएंगे। वहीं हम देख रहे हैं यहाँ से कार्ड पेरिस की तरफ से आया है प्योरिटी का। Always trust in the purity of your heart, look inside your heart and within it you will find the answer to your question. जी यहाँ फेरी कह रही है कि हो सकता है आपके कुछ क्वेश्चंस हैं, आप कुछ प्रश्नों के उत्तर ढूंढ रहे हैं इस यूनिवर्स में, तो आपको फेरीज यहाँ कह रहे हैं कि आप जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आपको इस मंथ में ज़रूर मिलेंगे। और आप अपने दिल की सच्चाई जो है उसके ऊपर भरोसा करें। तो आपको यहाँ कहा जा रहा है कि आपके जो अच्छे कर्मा है, आपका जो कह सकते हैं दिल की सच्चाई और गहराई है, उसको आपके पार्टनर ज़रूर समझेंगे और आपके लिए बहुत कुछ अच्छा होना लिखा है। पर उसके लिए ज़रूरी है कि आप ट्रस्ट करें यूनिवर्स के प्रोसीजर को और थोड़ा सा पेशेंस आप ज़रूर रखें। आपके जो गुड कर्मा है उसके आपको अच्छे कर्मा का फल ज़रूर मिलेगा इस मंथ में, ऐसा आपको कहा गया है। और यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपके लिए जैसा कार्ड आया है सेलिब्रेशन का और जो मैसेज है, get ready to let your hair down and celebrate, it's time to go out to dance and play, an invitation could be on the way. जी आपके लिए ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आप लाइफ को बहुत सेलिब्रेट करें, ऐसी कोई बड़ी खुशखबरी हो सकती है। कुछ लोगों के लिए आप अपने सोलमेट से मिल सकते हैं, ट्विन फ्लेम से मिल सकते हैं। कुछ लोग ऑलरेडी जिनके साथ कनेक्शन में हैं वो पुरानी बीती बातों को भुलाकर नए तरीके से शुरुआत कर सकते हैं। डांस, पार्टी, फंक्शन, ऐसा कुछ आपके लिए डेफिनेटली आ रहा है और उस चीज़ को आप बहुत इंजॉय करेंगे, बहुत जॉयफुल रहेंगे। तो कोई सेलिब्रेशन का मौका ज़रूर आएगा जिसे आप बहुत खुश होकर इंजॉय करने वाले हैं। ऐसा सेलिब्रेशन मोमेंट आपके लिए लिखा हुआ है इस मंथ में। वही नेक्स्ट कार्ड आपके लिए आया है फ्लोरिश का और जो मैसेज है, the lotus flower fairy tells you to learn from experience and shed your inner light on any unclear area of your life और those of others. जी आपको यहाँ कहा जा रहा है कि आप बहुत हद तक अपने आप को बहुत ट्रांसफॉर्म होता हुआ महसूस करेंगे। आप जो पहले थे आप वैसे नहीं रहे हैं। आप बहुत मेच्योरिटी से बिहेव करेंगे। लाइफ की छोटी छोटी चीज़ों में आप खुशियाँ ढूंढ पाएंगे इस मंथ में और लाइफ की और साथ में अपने जीवन के जितने भी एक्सपीरियंस आपने लिए हैं उससे अब आप काफ़ी हद तक मैच्योर तरीके से डील कर पाएंगे लाइफ। उस वजह से आप बहुत बोल्डली स्टेप ले पाएंगे अपने लिए, ऐसा यहाँ दिख रहा है। और नेक्स्ट कार्ड आया है विश वाइसली का, और जो मैसेज है use your wishes wisely to manifest your heart's desire and take practical step towards making your dreams come true. जी हाँ, आपको कहा गया है कि आप जो भी विश कर रहे हैं उनमें से कोई विश पूरी हो सकती है। स्पेशली लव लाइफ से रिलेटेड हम यहाँ मैसेज देख रहे हैं, तो जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो आपके लिए पूरा हो सकता है। तो आप सोच समझ कर मांगें, ऐसा आपको गाइडेंस दी गई है, क्योंकि कोई विश आपकी डेफिनेटली इस मंथ में पूरी होगी, ऐसा यहाँ कहा जा रहा है आपको। वहीं हम देख रहे हैं जो पर्सन आपसे कनेक्ट हो सकते हैं उनके इनिशियल्स, ज़ोडिएक साइन और आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देंगे इस मंथ में। फर्स्ट उनके इनिशियल्स अगर हम देखें तो एम नाम से हो सकता है उनका first name last name, U L D A, ये उनके इनिशियल्स हो सकते हैं जिनसे आपका कनेक्शन बने या आप ऑलरेडी हैं इनके साथ कनेक्शन में। वर्गो हो सकते हैं आपके पार्टनर कन्या राशि के, एक्वेरियस हो सकते हैं कुछ लोगों के पार्टनर यानी कुंभ राशि के, Gemini के लिए Gemini और सजिटेरियस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं। वहीं टारस भी आपके पार्टनर हो सकते हैं। आपके पार्टनर आपको इस मंथ में क्या मैसेज देना चाहेंगे ये भी हम देख रहे हैं। You are really cute, super duper cute, ऐसा मैसेज है आपके लिए। I know this is spiritual plan, वो जानते हैं कि ये स्पिरिचुअल प्लान था आपका उनसे मिलना। एम आई डिजर्व यू, क्या वो पूछ रहे हैं कि क्या वो आपको डिजर्व करते हैं। I am not hiding anything, trust me my love, वो ऐसा कह रहे हैं कि उन्होंने आपसे अभी तक कुछ नहीं छुपाया है, आप इस बात का भरोसा रखें। Holding your hand is the most awesome feeling in the world, जी आपका साथ उन्हें बहुत अच्छा लगता है, ऐसा मैसेज है। To me you are perfect, जी आप उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट हैं, ऐसा उन्हें दिखता है, लगता है। Believe me this is not over yet, वो कह रहे हैं कि अभी सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ और इस बात का भरोसा करें। तो आप लोगों के लिए यही मैसेजेस थे और यही रीडिंग थी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. Have a happy month Gemini.